Hello students, NK Mittal law class में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम इंडियन Partnership Act को कंप्लीट कर रहे हैं, तो आज हम यहाँ पर इंडियन Partnership Act के तहत एक और मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। आज हम यहाँ पर जानेंगे कि जो पार्टनर्स होते हैं उनके क्या म्यूचुअल राइट्स और ड्यूटीज़ होती हैं, मतलब पार्टनर्स के क्या राइट और ड्यूटीज़ होते हैं, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। यह टॉपिक अपने आप में ही काफ़ी मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो जब हम यहाँ पर पार्टनर्स के Rights And Duties के बारे में बात करने जा ही रहे हैं, हमें यहाँ पर उससे पहले कुछ और बातों को भी क्लियरिफाई कर लेना चाहिए। जैसे कि हमें यहाँ पर यह पता होना चाहिए कि जो पार्टनर्स होते हैं उनके बीच में जो राइट एंड ड्यूटीज़ होते हैं वो किस तरह से एराइज होते हैं। तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर हमें मिलेगा, सेक्शन 11 के सबसेक्शन 1 में दिया गया है इस संबंध में आंसर इसका कि जो पार्टनर्स होते हैं उनके पास एक तरह से राइट होता है कि अगर वो चाहें तो अपने जो राइट और ड्यूटीज़ होती हैं, जो पार्टनर्स के राइट्स और ड्यूटीज़ होते हैं उसको वह बाय एग्रीमेंट तय कर सकते हैं, आपस में कॉन्ट्रैक्ट कर कर वो अपने राइट एंड ड्यूटीज़ को तय कर सकते हैं। इस तरह का जो कॉन्ट्रैक्ट उनके द्वारा किया जाएगा वो एक्सप्रेस और इम्प्लाइड फॉर्मेट में किया जा सकता है। अगर वो चाहें तो वो कभी भी इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट को आपसी सहमति से चेंज भी कर सकते हैं। तो ये वाली बात हमने जानी कि जो पार्टनर्स के राइट एंड ड्यूटीज़ होते हैं वो किस तरह से एराइज होते हैं। पार्टनर्स के राइट एंड ड्यूटीज़ उनके द्वारा आपस में एग्रीमेंट कर कर भी तय किए जा सकते हैं। जब तक उनके द्वारा अगर एग्रीमेंट नहीं किया जाता है इस संबंध में, तो फिर जो इस एक्ट के तहत इस अधिनियम में ड्यूटीज़ और राइट बताए गए हैं वो तो उनके ऊपर फिर एप्लीकेबल माने जाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर आपको एक जनरल स्पीकिंग एक बात और बता देना चाहते हैं। जैसे कि आपको पता तो हो गई ContractAct का section 27 क्या कहता है। ContractAct का section 27 यह कहता है कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति पर यह रेस्ट्रिक्शन लगाता है कि वो किसी प्रकार का लॉफुल बिजनेस ट्रेड ऑक्यूपेशन नहीं कर सकता है, तो इस प्रकार का जो रेस्ट्रिक्शन होता है वो क्या माना जाता है, section 27 के तहत वो वॉइड माना जाता है। लेकिन इस नियम के भी अपने कुछ एक्सेप्शन पाए जाते हैं और उसी में से यहाँ अब हम जब सेक्शन 11 की बात कर रहे हैं तो कंप्लीट कर लेते हैं, तो वहीं पर एक एक्सेप्शन सेक्शन 11 के सबसेक्शन 2 में भी बताया गया है कि जो पार्टनर्स होते हैं वो आपस में यह तय करते हैं, बाय एग्रीमेंट पार्टनर्स यह तय करते हैं कि जब तक वो एज अ पार्टनर इस Partnership फर्म में हैं तब तक वो कोई और बिजनेस नहीं कर सकते हैं। तो इस प्रकार का इनका जो यह एग्रीमेंट है वो अपने आप में वैलिड माना जाता है।
हम अपने प्रेजेंट क्वेश्चन पर आते हैं। हमारा प्रेजेंट क्वेश्चन यहाँ पर यह बनता है कि जो पार्टनर्स होते हैं उनके राइट्स एंड लाइबिलिटीज़ किस तरह से तय होते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि पार्टनर्स के राइट एंड लाइबिलिटीज़ इस Partnership Act के तहत क्या-क्या बताए गए हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसकी ड्यूटीज़ क्या पाई जाती हैं इस संबंध में। तो इस स्पीकिंग जनरल स्पीकिंग अगर हम बात करें तो पार्टनर्स की जनरल ड्यूटीज़ पाई जाती हैं जो कि सेक्शन 9 में बताई गई हैं। जनरल ड्यूटीज़ की बात करें तो जनरल ड्यूटीज़ का मतलब क्या होगा, बहुत सिंपल सा इसका मीनिंग है कि भाई जो आपका Partnership फर्म का बिजनेस है आप उसके कॉमन एडवांटेज के लिए काम करें। जो पार्टनर्स हैं वो सभी एक दूसरे के लिए फेथफुल रहें, कोई भी एक दूसरे से किसी प्रकार की चीटिंग ना की जाए। जो भी उनके अकाउंट से रिलेटेड मामले हैं उसको बिल्कुल क्लियर रखी जाए और उनके पास जो भी इंफॉर्मेशन है वो इंफॉर्मेशन एक दूसरे के साथ में शेयर की जाए। तो एक तरह से यह तो उनकी जनरल ड्यूटीज़ बताई गई हैं। और भी इस संबंध में उनकी ड्यूटीज़ बताई जाती हैं पार्टनर्स के रिगार्डिंग। इस संबंध में पार्टनर्स की फर्स्ट ऑफ ऑल तो पार्टनर्स की यहाँ इस संबंध में एक ड्यूटी यह भी पाई जाती है कि किस हर एक पार्टनर की यह ड्यूटी बनती है कि उसके द्वारा कोई भी ऐसा काम नहीं किया जाएगा। अगर किसी भी पार्टनर के द्वारा कोई भी ऐसा काम किया जाता है जिसके द्वारा वह फर्म को फ्रॉड करता है वह फर्म के साथ में, तो वहाँ पर उस पार्टनर की ड्यूटी बनती है कि वह उस फर्म को इंडेमनीफाई करे, वह फर्म को क्षतिपूर्ति दे। अगर किसी भी पार्टनर की वजह से फर्म को कोई भी लॉस होता है, किसी भी पार्टनर की वजह से कोई ऐसा एक्ट किया जाता है जो कि फ्रॉड की फ्रॉड की कैटेगरी में जाता है, जिस वजह से फर्म को कोई भी लॉस होता है, तो फिर उस पार्टनर की ड्यूटी बनती है कि वह फर्म को इंडेमनीफाई करे, वो फर्म को क्षतिपूर्ति दे। वहीं पर इस संबंध में एक और ड्यूटीज़ में बताई गई है कि जो फर्म के पार्टनर्स होते हैं उनकी संबंध में ड्यूटी यह पाई जाती है कि जब वह अपना जो फर्म का बिजनेस है, जब वो उससे रिलेटेड काम कर रहे हैं तो वह अपने उस काम को डिलीजेंटली करें, मतलब एक्टिवली वह अपने उस काम को करें। यहाँ पर इस संबंध में जो पार्टनर्स होते हैं उनकी इसमें यह भी ड्यूटी भी पाई जाती है उनकी इस संबंध में कि जब भी कोई ऐसा मामला है जिसको लेकर पार्टनर्स के बीच में किसी प्रकार का कोई भी डिफरेंस अगर क्रिएट हो जाता है और वो मामला किसी ऑर्डिनरी मैटर से रिलेट करता है और वो मामला किसी ऑर्डिनरी मैटर से रिलेट करता है, तो पार्टनर्स जो होते हैं उनकी यह ड्यूटी बनती है कि वह उस मामले पर अपनी राय पेश करें। यह उनका अधिकार भी आप कह सकते हैं कि यह उनका अधिकार भी पाया जाता है कि वह उस मामले पर अपनी राय व्यक्त करें। इसी के साथ में मैं आपको बता देना चाहती हूँ, एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है यहाँ पर एक ये कि जब अगर कोई मामला ऑर्डिनरी मैटर है जिसको लेकर पार्टनर्स के बीच में डिफरेंस क्रिएट हो गया है, तो पार्टनर्स ऐसे इस प्रकार के मामले को आपस में मेजॉरिटी के द्वारा निपटा सकते हैं। पर जब भी इस प्रकार का बहुमत दिया जाएगा तो वो बहुमत हमेशा से गुड फेथ में दिया जाएगा।
लेकिन एक बात याद रखना, अगर कोई मैटर ऐसा है जो कि नेचर ऑफ बिजनेस से रिलेट करता है, उसको लेकर अगर पार्टनर्स के बीच में किसी प्रकार का कोई डिफरेंस क्रिएट हो गया है, तो फिर ऐसे में सभी पार्टनर्स की सहमति यहाँ पर इस संबंध में आवश्यक मानी जाएगी, तभी इस प्रकार के मामले को यहाँ पर हल किया जा सकेगा। यस, हम आगे चलते हैं इस संबंध में। अगर यह पता चलता है कि किसी भी पार्टनर के द्वारा जानबूझकर, विलफुली जानबूझकर कोई ऐसा एक्ट किया गया है जिसकी वजह से फर्म को लॉस होता है, फर्म की प्रॉपर्टी को, फर्म के इंटरेस्ट को लॉस पहुंचता है, तो ऐसे में वहाँ उस पार्टनर की ड्यूटी बनती है कि वो फर्म को इंडेमनीफाई करे, फर्म की क्षतिपूर्ति करे। एक बात याद रखिएगा आप इस संबंध में, यह पार्टनर की ड्यूटी बनती है इस संबंध में कि वह फर्म से, इसको आप बहुत क्लियर समझाती हूँ अच्छी तरह से, मैं समझिएगा। अगर यह पता चलता है किसी पार्टनर के बारे में कि उसके द्वारा फर्म के ट्रांजैक्शन से, फर्म की प्रॉपर्टी का प्रयोग करके या फिर फर्म के बिजनेस कनेक्शन का प्रयोग करके, फर्म के नाम का प्रयोग करके पर्सनली प्रॉफिट कमाया गया है, पर्सनल प्रॉफिट कमाया गया है, तो फिर ऐसे पार्टनर्स की ड्यूटी बनती है कि उन्होंने इस संबंध में जो भी पर्सनल प्रॉफिट रिसीव किया है वो वह पर्सनल प्रॉफिट फर्म को वापस करें। और इसी के साथ में पार्टनर्स की ड्यूटी बनती है कि वो फर्म के समान जो भी नेचर का बिजनेस है, सेम नेचर ऑफ बिजनेस का, या फिर फर्म के कंपटीशन में कोई अगर बिजनेस करते हैं तो ऐसा करने पर उन्हें यहाँ पर इस संबंध में जो भी प्रॉफिट उन्हें प्राप्त होता है वो वहाँ पर वह फर्म को दे देंगे। जब तक कि उनके बीच में इस संबंध में अगर एग्रीमेंट वगैरह नहीं कर लिया गया है तो तब तक उनकी ये ड्यूटी वगैरह, जनरल स्पीकिंग जो ड्यूटीज़ है वो उनके ऊपर एप्लीकेबल मानी ही जाएंगी। यह पार्टनर की ड्यूटी पाई जाती है कि जो फर्म की प्रॉपर्टी होती है उस फर्म की प्रॉपर्टी का प्रयोग एक्सक्लूसिवली, उस फर्म की प्रॉपर्टी का प्रयोग exclusively only to only firm के जो कार्य हैं, जो बिजनेस ऑफ फर्म है, उसके पर्पस के लिए किया जाना चाहिए, ना कि अपने खुद के पर्सनल पर्पस के लिए फर्म की प्रॉपर्टी का उनको उपयोग करना चाहिए। यह भी आप इस संबंध में ड्यूटी के रूप में मान सकते हैं। कल भी मैंने आपको क्लियर करा था कि जहां पर पार्टनर्स आपस में मिलकर यह एग्रीमेंट करते हैं कि उनको उस बिजनेस से जो भी प्रॉफिट होगा आपस में वो इक्वली शेयर करेंगे, तो इसी के साथ में यहाँ पर एक तरह से उसमें इनकी यह भी ड्यूटी इंक्लूडेड होती है कि उस बिजनेस के प्रॉफिट्स के साथ में जो भी उनको लॉस होगा वो भी वो वहाँ पर इक्वली डिवाइड करेंगे, जब तक कि वो इस संबंध में आपस में मिलकर कोई अलग से एग्रीमेंट तय नहीं कर लेते हैं कि किस पार्टनर को कितना लॉस या प्रॉफिट्स वहन होगा, तब तक जनरल स्पीकिंग यही कहा जाएगा कि वो इक्वली प्रॉफिट और इक्वली शेयर, इक्वली प्रॉफिट और इक्वली लॉस वहन करेंगे।
अभी हमने जनरल स्पीकिंग ड्यूटीज़ की बात करी थी कि पार्टनर्स की क्या ड्यूटीज़ पाई जाती है। हमने यहाँ पर इस संबंध में मैं एक बार रिवीजन में लेना चाहूँगी ताकि बात और क्लियर हो सके। हमने यहाँ पर इस संबंध में ड्यूटीज़ में यह जाना था कि पार्टनर्स की, और एक बात हमने क्लियर कर ली थी शुरू में ही इस संबंध में कि जो म्यूचुअल राइट एंड ड्यूटीज़ होते हैं पार्टनर्स के, वो बाई एग्रीमेंट भी तय कर सकते हैं। अगर उन्होंने <coughs> सॉरी अगर पार्टीज़ ने, अगर पार्टनर्स के द्वारा बाई कॉन्ट्रैक्ट तय कर लिया गया है तो वो उसके ऊपर ड्यूटीज़ एंड राइट्स उसके तहत फिर एप्लीकेबल होंगे, और अगर अदरवाइज़ उनके द्वारा कोई भी संबंध में अगर संविदा या कॉन्ट्रैक्ट वगैरह नहीं कर लिया गया है इस संबंध में, तो जनरल स्पीकिंग जो ड्यूटीज़ और राइट्स बताए गए हैं वो उनके ऊपर एप्लीकेबल माने जाएंगे। तो हमने इस संबंध में अभी तक ड्यूटीज़ के बारे में यह जान लिया था, जिसमें हमने यह जान लिया था कि जो पार्टनर्स होते हैं जहाँ वो इक्वली प्रॉफिट शेयर करते हैं वहीं पर उसमें वो इक्वली लॉस भी शेयर करने की बात की गई थी। हमने इसमें यह भी जान लिया था कि जो पार्टनर्स की जो प्रॉपर्टी होती है, जो फर्म की प्रॉपर्टी होती है, सॉरी जो फर्म की प्रॉपर्टी होती है उसका केवल और केवल प्रयोग फर्म के बिजनेस <coughs> उसका केवल और केवल प्रयोग फर्म के बिजनेस के लिए ही किया जाएगा। हमने यह भी जान लिया था इस संबंध में कि यहाँ पर यह पार्टनर्स की ड्यूटी पाई जाती है कि वो ऐसा कोई भी एक्ट नहीं करेंगे, ऐसा कोई बिजनेस नहीं करेंगे जो कि फर्म के बिजनेस को कॉम्पीट करता होगा, कंपटीशन लेवल पर होगा। हमने यह भी जान लिया था इसमें कि उनके द्वारा किसी प्रकार का कोई भी पर्सनल प्रॉफिट फर्म का नाम यूज़ करके, उसके ट्रांजैक्शन का प्रयोग करके, उसकी प्रॉपर्टी का यूज़ करके अगर रिसीव किया जाता है तो उनकी ड्यूटी बनती है कि वह उस प्रॉफिट को फर्म को वापस कर दें। अगर पार्टनर्स के द्वारा कोई भी बिल्कुल नेग्लिजेंसी वर्क किया जाता है तो फिर इस संबंध में उनकी ड्यूटी बनती है कि फर्म को जो भी लॉस हुआ है, फर्म की प्रॉपर्टी को, फर्म के इंटरेस्ट को, वह उसे फर्म को क्षतिपूर्ति दें। हमने यह भी जाना था कि अगर कोई ऐसा मामला है जो कि ऑर्डिनरी मामला है तो फिर वहाँ पर डिफरेंस क्रिएट होने पर जो पार्टनर्स हैं वो उस मामले को बाई मेजॉरिटी, बाई बहुमत से भी निपटा सकते हैं, परंतु वह बहुमत गुड फेथ में होना आवश्यक है। पर वहीं पर अगर जो मैटर है वो नेचर ऑफ बिजनेस से रिलेट करता है तो फिर सभी पार्टनर्स की सहमति दिया जाना इस संबंध में आवश्यक माना जाएगा। हमने यह भी जान लिया था इस संबंध में कि जो पार्टनर्स हैं उनकी ड्यूटी बनती है कि फर्म का जो एक्ट है, जो बिजनेस है, उसको वो बहुत एक्टिवली उन्हें करना चाहिए इस संबंध में। हमने यह भी जान लिया था कि अगर किसी पार्टनर की वजह से फर्म को लॉस पहुंचता है, उसके फ्रॉड करने की वजह से फर्म को लॉस पहुंचता है, तो पार्टनर्स की ड्यूटी बनती है कि वो फर्म को इंडेमनीफाई करें। हमने यहाँ पर पार्टनर्स की जनरल ड्यूटीज़ में यह भी जान लिया था कि सभी पार्टनर्स को एक दूसरे के लिए फेथफुल रहना चाहिए, जहाँ तक संभव हो सके उन्हें हमेशा से ही फर्म के बिजनेस के लिए, फर्म के कॉमन एडवांटेज के लिए वर्क करना चाहिए। उन्हें अपने अकाउंट्स वगैरह सब क्लियर रखने चाहिए। जो भी अगर कोई इन्फॉर्मेशन उनके पास में इससे रिलेटेड है तो आपस में उनको वो इन्फॉर्मेशन शेयर करनी चाहिए।
तो I think duties general speaking clear हो चुकी हैं। अब हम राइट्स की बात कर रहे हैं कि जो पार्टनर्स हैं उनके पास क्या राइट्स पाए जाते हैं, उनके अधिकार क्या होते हैं। तो सबसे पहले तो अधिकार उनका यह होता है कि उनके पास ये अधिकार है कि वो अपने Partnership बिजनेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जब तक इस संबंध में एग्रीमेंट करके उनको मना नहीं कर दिया जाता तब तक जनरल स्पीकिंग वो इस संबंध में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उनके पास ये अधिकार होता है पार्टनर्स के पास में कि जो भी उनके फर्म के बुक्स वगैरह हैं, बुक्स ऑफ फर्म है, वो आसानी से वहाँ तक पहुँच सकते हैं, उसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं और कॉपी भी कर सकते हैं। उनको आराम से समझिएगा इस बात को, पार्टनर्स को राइट टू टेक इंटरेस्ट, इसका मतलब क्या है यहाँ पर बहुत सिंपल मतलब बता देती हूँ मैं इसका। जब किसी पार्टनर के द्वारा जो पार्टनर वहाँ पर इस संबंध में कैपिटल लगाते हैं, पैसा इन्वेस्ट करते हैं Partnership में, तो उन्हें उस पैसे पर इंटरेस्ट दिया जाता है और ऐसा इंटरेस्ट उन्हें जो प्रॉफिट होता है केवल उसी में से दिया जाता है। इस संबंध में एक बात याद रखिएगा, अगर कोई पार्टनर इस प्रकार की कैपिटल के अलावा भी एडवांस में कुछ पैसे लगाने की बात करता है, एग्री होता है इस बात के लिए, तो फिर ऐसे पार्टनर को यहाँ पर इस संबंध में पर एनम सिक्स परसेंट का इंटरेस्ट दिया जा सकता है। यहाँ पर एक बात आप इस संबंध में और याद रखिएगा कि अगर पार्टनर के राइट के बारे में बात कर रहे हैं हम, अगर पार्टनर के द्वारा ऐसे काम किए जाते हैं जो कि ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में किए गए हैं और ऐसे कोई काम किए गए हैं जो कि इमरजेंसी कंडीशन में उसके द्वारा किए जाने ज़रूरी थे, जिस वजह से उन कामों की वजह से उसने इसलिए वो काम किए थे ताकि वो फर्म को प्रोटेक्ट कर सके, और उसने वही काम किए थे उस लेवल तक ही उसने करे थे वो काम जहाँ तक कि एक साधारण व्यक्ति अपने लिए वो कामों को करता। तो ऐसे में फर्म की ड्यूटी बनती है, अब एक तरह से फर्म की ड्यूटी बनती है कह लीजिए, या फिर एक तरह से इस व्यक्ति का, इस पार्टनर का ये राइट बन जाता है कि वो फर्म से क्षतिपूर्ति संबंध में प्राप्त कर सकता है। जो भी जो भी उसको इस तरह के काम करते हुए लॉस होता है तो ऐसे में ऐसे पार्टनर की राइट बन जाता है कि वो फर्म से इस संबंध में इंडेमनीफाई प्राप्त कर सकता है, क्षतिपूर्ति प्राप्त कर सकता है। लेकिन वो कब प्राप्त कर सकता है फर्म से इंडेमनीफाई? जब यह साबित हो जाएगा कि उसने जो काम करे थे वो उसने वो काम ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में किए थे, उसने वो काम इमरजेंसी कंडीशन में करे थे और यहाँ पर उसके ऐसा करने का पर्पस फर्म को प्रोटेक्ट करना था और उसने वहीं तक करा था जहाँ तक कि एक सामान्य व्यक्ति अपने लिए करता है, तब उसका यह वाला राइट यहाँ पर इस संबंध में एराइज माना जाता है। इसी के साथ में एक क्वेश्चन हमेशा एराइज होता है, क्या पार्टनर्स को पारिश्रमिक रेम्यूनिएशन प्राप्त करने का अधिकार होता है? जनरल स्पीकिंग नहीं होता, लेकिन अगर पार्टनर्स के बीच में इस बात को लेकर किसी प्रकार का कोई एग्रीमेंट हो गया है तो हाँ उसको फिर पारिश्रमिक रेम्यूनिएशन दिया जा सकता है इस संबंध में। यह वाली बात हम पहले भी कर चुके थे, फिर से इसमें बता देते हैं। अगर कोई मैटर, चाहे वो ऑर्डिनरी मैटर हो चाहे नेचुरल नेचर ऑफ बिजनेस से रिलेटेड मैटर हो, जब भी इस प्रकार का कोई मैटर एराइज होता है तो यहाँ पर पार्टनर का यह राइट होता है कि वह उस मैटर पर अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस कर सकता है, उसको इस प्रकार के राइट से जो है वंचित नहीं किया जा सकता है। तो एक बार फिर से हम राइट्स को एक बार जनरल स्पीकिंग रिवीजन में कर लेते हैं। इस तरह से हमने मेनली अपने जो राइट एंड ड्यूटीज़ थे उनके बारे में बात कर ली है लगभग। तो फिर से एक बार राइट्स को हम रिवीजन में कर लेते हैं तो हमारे लिए काफ़ी अच्छा रहेगा ये कि यहाँ पर इसके क्या क्या राइट्स पाए जाते हैं। तो अगर हम राइट की बात कर ही रहे हैं तो यहाँ पर पार्टनर्स को ये राइट होता है कि जो भी Partnership से रिलेटेड मैटर होता है उस पर यह अपनी राय, अपनी ओपिनियन एक्सप्रेस करने का अधिकार रखता है। पार्टनर के पास जनरल स्पीकिंग पारिश्रमिक प्राप्त करने का अधिकार नहीं है, पर अगर एग्रीमेंट हो चुका है तो वो पारिश्रमिक उसको दिया जा सकता है। पार्टनर के द्वारा अगर ऐसा कोई काम किया जाता है जो कि ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में है, इमरजेंसी में किया गया है, तो यहाँ पर उसके पास में उसको अगर इस प्रकार के काम से कोई लॉस होता है तो उसको ये अधिकार होता है कि वो इस संबंध में Partnership फर्म से क्षतिपूर्ति प्राप्त कर सकता है। यहाँ पर हमने इस संबंध में यह जाना था कि जो पार्टनर होता है वो इंटरेस्ट कब प्राप्त कर सकता है। तो हमने यह जाना था इसमें कि जो पार्टनर होता है उसके द्वारा जो कैपिटल उसमें इन्वेस्ट किया जाता है, Partnership में कंट्रीब्यूट किया जाता है, उस पर वह इंटरेस्ट प्राप्त कर सकता है और यह इंटरेस्ट उसको उसमें केवल ओनली आउट ऑफ प्रॉफिट ही दिया जाता है। इसी के साथ हमने यह भी जाना था इसमें कि अगर उसके द्वारा कोई इसमें ऐसा अमाउंट ऑफ कैपिटल लगाया जाता है जो कि अमाउंट ऑफ कैपिटल से अलग होता है और वो यहाँ पर उसको कंट्रीब्यूट करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए एग्री करता है, तो ऐसे में ऐसा वाला पार्टनर यहाँ पर सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट प्राप्त करने का अधिकारी माना जाता है। इसी के साथ में हमने यह जाना था कि जो पार्टनर होता है उसके पास ये राइट होता है कि जो बुक्स ऑफ फर्म है वो उनको इंस्पेक्ट कर सकता है और कॉपी करने का भी राइट रखता है। पार्टनर के पास में यह भी राइट पाया जाता है कि वो जो Partnership का बिजनेस है उसमें पार्टिसिपेट करे, जब तक कि इन बातों को लेकर अलग से एग्रीमेंट नहीं बना लिया जाता है तब तक उसके ऊपर यह राइट्स और ड्यूटीज़ एप्लीकेबल माने जाती हैं।